हेलो एवरीवन, सर्दियों का मौसम है तो बनाते हैं आलू और मटर की सब्ज़ी, क्योंकि मटर जो है इस समय बिल्कुल ताज़े, हरे और मीठे मीठे मिलते हैं। वैसे तो ये मटर जो इस समय मिलते हैं इससे बहुत सारी रेसिपीज़ बनती है, पर हम बनाते हैं आलू और मटर की एक सी सब्ज़ी जिसे बहुत जल्दी आप बना सकते हैं और इसे पूरी, चावल, रोटी किसी भी चीज़ के साथ इंजॉय कर सकते हैं आप। तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करते हैं और शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो इसको बनाने के लिए हम मीडियम टेम्परेचर पर कढ़ाई रखेंगे और इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। वैसे आप अपनी पसंद का कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आप खाते हो। और जब ये तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे तेज़पत्ता, दो पत्ते मैंने डाले हैं। और इसके बाद एक छोटी चम्मच सरसों है, ये Mustard seeds मतलब कि, इसे डालेंगे। और जब ये थोड़ा चटकने लगेगा तब हम इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। और जीरा भी जब अच्छे से क्रैकल होने लग जाएगा तब थोड़ा सा हम इसमें दो 3pinch हींग डालेंगे। और इसके बाद ये है आधा इंच छोटा टुकड़ा अदरक का, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है। और ये है सात से आठ कलियाँ लहसुन की, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है। और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा सुनहला होने तक भूनेंगे। तो मैंने फ़िलहाल गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है और जितना धीमे धीमे इसे हम तेल में भूनेंगे ना उतना अच्छा ये टेस्ट छोड़ेगा। तो जब ये थोड़ा सा गोल्डन कलर का दिखने लग जाएगा, मतलब हल्का बादामी सा हो जाएगा, तब हम इसमें डालेंगे एक कटी हुई प्याज। ये medium-sized की प्याज है जिसे मैंने थोड़ा बारीक ही कट किया है। वैसे आप चाहे तो इसे लंबे लंबे टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। और इसके बाद इसे हम लो टू मीडियम टेम्परेचर पर अच्छे से सुनहला होने तक भूनेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्याज जो है वो बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालते हैं। तो ये है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, ये वन एंड हाफ टी स्पून है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च, ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे इसमें कलर बहुत अच्छा आएगा क्योंकि तीखे के लिए मैंने हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है जो मैं आगे करूँगी। और इसके बाद इस मसाले को सिर्फ एक मिनट के लिए हमें हल्का सा भूनना है। मसाले भूनते समय गैस की फ्लेम को लो ही रखें, नहीं तो मसाले जो हैं वो जलने लगेंगे और फिर इसका टेस्ट बिल्कुल बिगड़ जाएगा। तो ये देखिए एक मिनट हो चुके हैं और मसाले भी अच्छी तरह से भुन चुके हैं। तब हम इसमें टमाटर डाल देंगे और साथ ही में हम इसमें नमक भी डाल देंगे। टमाटर के साथ नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। और ये दो बड़े साइज़ के टमाटर है जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया था। तो अब टमाटर जो पानी रिलीज़ करेगा ना नमक डालने के बाद, उसमें जो मसाले हैं वो अच्छी तरह से पक जाएंगे और टमाटर भी बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएगा। तो हम इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक देते हैं। तो ये देखिए दो तीन मिनट हो चुके हैं और ये देखिए टमाटर भी अब बिल्कुल अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है और तेल जो है वो बिल्कुल ऊपर आ चुका है, मतलब कि मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। तो बस इस जगह पर हम इसमें डालेंगे मटर। ये हाफ़ कप है क्वांटिटी में, अगर आप चाहें तो इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और ये ताज़े मटर हैं, आप फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो ठीक इसी समय पर डालें।
और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा Chaat masala. ये क्वांटिटी में एक छोटी चम्मच है। अगर आपके पास Chaat masala ना हो तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर आप एक टमाटर बढ़ाकर भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए ढक दिया है, जिससे मटर जो है वो थोड़े सॉफ्ट हो जाएं, क्योंकि हमने मटर को बॉईल बिल्कुल नहीं किया है, हमने डायरेक्ट इसे इसमें डाला है। तो ये देखिए मटर जो हैं वो थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस अब हमें डालना है इसमें मेन इंग्रेडिएंट, वो है आलू। तो ये पांच medium-sized के उबले हुए आलू हैं जिसे मैंने हाथ से ही तोड़ लिया है, कुछ छोटे टुकड़ों में, कुछ बड़े टुकड़ों में और कुछ को थोड़ा सा मैशी सा कर दिया है जिससे ग्रेवी में अच्छी थिकनेस आए। नॉर्मली ये सब्ज़ी हम ठेलों पे खाते हैं, लेकिन आप घर में भी बना सकते हैं। बेशक आप बनाते भी होंगे, पर एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसके बाद हम इसे अच्छे से पहले मिक्स करेंगे मसाले के साथ। एक मिनट के लिए हमें इसे भूनना है। और इसके बाद मैंने दूसरे साइड पर जो है ना पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, क्योंकि हम इसमें गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। वैसे आप चाहे तो ठंडे पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए पानी जो है गर्म हो चुका है। तो लगभग डेढ़ कप मैंने इसमें पानी डाला है। वैसे पानी डालना टोटली आप पर निर्भर करता है, आपको ग्रेवी कैसी रखनी है, पतली या फिर मोटी, उसके अकॉर्डिंग ही आप इसमें पानी डालें। और ये देखिए पानी डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे ग्रेवी की थिकनेस पता चल जाए। और ये देखिए ग्रेवी की थिकनेस बिल्कुल सही है। तो हम इसे ढक देंगे, पाँच मिनट के लिए हमें ढकना है, क्योंकि पानी हमने बिल्कुल गर्म ही डाला है। और ये देखिए पाँच मिनट में हमारी सब्ज़ी जो है वो बन करके बिल्कुल तैयार है। तो इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे Garam masala, जो कि आधी छोटी चम्मच है। और इसके बाद ये है दो से तीन हरी मिर्च। मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और लास्ट में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। मैंने थोड़ा सा धनिया गार्निशिंग के लिए भी बचा करके रख लिया है। तो हमारी सब्ज़ी जो है देखिए बिल्कुल रेडी है, लेकिन अभी हम इसे दो मिनट के लिए ढकेंगे, क्योंकि अभी हमने इसमें Garam masala डाला है। तो दो मिनट बाद जब ढक्कन हटाएंगे तो हमारी जो सब्ज़ी है वो बन कर के लिए बिल्कुल तैयार है। और इसका कलर और टेक्सचर आपको देखने में पता चल ही रहा होगा कि ये सब्ज़ी कितनी टेस्टी बन करके तैयार हुई है। तो बस मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। और ये देखिए मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ, हमारी ग्रेवी की थिकनेस भी कितनी सही है ना, मतलब बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। तो अगर आप बहुत जल्दी में हैं या आपको ऑफिस या कॉलेज जाना है या फिर आप कहीं से थके हारे आए हैं और कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो बस ऐसे टाइम पर क्विक सी इस रेसिपी को बना करके तैयार कर लीजिए और इन्जॉय कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही डिशेज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Till then take care, bye bye.